हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel C G R study IQ में। मैं हूं प्रकाश बिंद्रा और जो दोस्त मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलेगा। आज के इस लेक्चर से मैं शुरुआत करने वाला हूं General science का, ठीक है। यूपीएसआई, UP LEKHPAL, बेसिकली मैं UP LEKHPAL के लिए इस वीडियो को बना रहा हूं क्योंकि यह है भूमि के पैमाइश से जुड़ा हुआ, ठीक है। किससे है? भूमि के पैमाइश से जुड़ा हुआ है, तो ये UP LEKHPAL के लिए, बाकी अदर एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन बने हुए हैं, ठीक है। किसी भी स्टेट एग्जाम को लेकर upsssc, ट्रिपल एस सी, ठीक है, और एसएससी बैंक रेलवे के लिए, ठीक है, ये क्वेश्चन यहाँ से आए हुए हैं। लेकिन मैं लेखपाल की सीरीज को लेकर चल रहा हूँ आगे, तो आपको लेखपाल के लिए जो है दोस्त जुड़े हुए हैं मुझसे, वो ज़रूर देखें इस वीडियो को, ठीक है। आज से शुरू कर रहा हूँ, पूरा General science पूरा कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। जियो जियोलॉजी से लेकर बॉटनी, केमिस्ट्री, फिर फिजिक्स से जितने भी क्वेश्चन रिलेट करके आते हैं General science से, सब कुछ ओके कराने वाला हूँ। विटामिन्स, नर्वस सिस्टम, ठीक है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम और जितने भी मतलब कि ह्यूमन बॉडी से लेकर कंकल कंकाल तंत्र, जितने भी टॉपिक्स हैं मैं उसको धीरे धीरे इस इसी सीरीज़ में, General science के सीरीज में कंप्लीट कराने वाला हूँ, ठीक है। तो भूमि के पैमाइश के मात्रक एक इंची बराबर दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर होता है। कितना होता है? दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर होता है। अब चूंकि इसको निकालने के कैसे, ठीक, यहाँ गुणित करेंगे एक गुणित सौ बटे उनतालीस दशमलव तीन सात, ठीक, तो आपका निकल जाएगा दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर, ठीक, अगर एक इंची को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करते हैं तो, ठीक। अब वही अगर एक सेंटीमीटर को एक मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो क्या हो जाएगा, ठीक, एक इंच बराबर कितना होता है, जीरो दशमलव जीरो दो पाँच चार मीटर, ठीक है। कैसे करेंगे, एक गुणित एक बटा उनतालीस दशमलव तीन सात, फिर इक्वल करेंगे तो आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो दो पाँच चार मीटर, ठीक। एक इंच में कितना गज होता है, तो एक इंच में जीरो दशमलव जीरो दो सात सात गज होता है, ठीक। कैसे निकालेंगे, एक गुणित एक बटे छत्तीस बराबर जीरो दशमलव जीरो दो सात सात गज होता है, ठीक। अब बात करते हैं एक सेंटीमीटर में कितने इंच होते हैं, ठीक। तो एक सेंटीमीटर में आपके जीरो दशमलव तीन नौ सेंटीमीटर होता है, ठीक, जीरो दशमलव तीन नौ सेंटीमीटर होता है। एक फुट में बारह इंच होता है, ठीक, एक फुट में तीस दशमलव चार आठ सेंटीमीटर होता है, ठीक। तो कैसे निकालेंगे, जब एक <clears throat> ठीक, एक इंच में दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर होता है तो बारह इंच में कितना हो जाएगा? बारह गुणित दो दशमलव चार पाँच करेंगे, पाँच चार करेंगे तो तीस दशमलव चार आठ सेंटीमीटर निकल आएगा, ठीक। और एक फुट में जीरो दशमलव तीन मीटर होता है, <clears throat> ठीक। अब बात करते हैं एक गज या यार्ड की, ठीक है। जो मापने की, जो भूमि मापने की पैमाइश है, गज में भी मापते हैं, उसे क्या बोलते हैं इंग्लिश में? यार्ड। एक गज में तीन फुट होता है, ठीक, कितने फुट होता है? और एक गज में कितने इंच होता है? तो छत्तीस इंच होता है, ठीक। कैसे? एक फुट में बारह इंच, तो तीन फुट में बारह तिहाई छत्तीस इंच, ठीक। तीन फुट में, ठीक, बारह इंच से बारह से गुणा कर देंगे तो छत्तीस इंच आ जाएगा, ठीक। और एक गज या यार्ड में, ठीक है, एक गज या यार्ड में कितने सेंटीमीटर होते हैं? इक्यानवे दशमलव चार चार सेंटीमीटर होता है। निकालेंगे कैसे? छत्तीस गुणित सौ बटे उनतालीस दशमलव तीन सात से करेंगे तो इक्यानवे दशमलव चार चार सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक। वहीं एक गज में अगर मीटर की बात करें तो जीरो दशमलव नौ एक चार चार सेंटीमीटर होता है। कैसे निकालेंगे? छत्तीस गुणित एक बटे उनतालीस दशमलव तीन सात तो आ जाएगा आपका जीरो दशमलव नौ एक चार चार मीटर आ जाएगा आपका, ठीक है। अब बात करते हैं एक वर्ग गज में कितने वर्ग मीटर होता है। तो एक वर्ग गज में आठ दस जीरो दशमलव आठ तीन वर्ग मीटर होता है। दोस्तों आपको मेरे साथ इसको नोट करते चलना है और याद करना है, ठीक है। ज़्यादा अंदर तक घुसने की ज़रूरत नहीं है, कैसे आया है, क्यों आया है, ठीक, क्योंकि आप उतना नहीं कर पाएंगे। तो आप जो मैं आंकड़े लिखा हूँ उसको क्या करना है, आपको याद करना है, देखना है, लिखना है, नोट करना है और क्वेश्चन यहीं से बनते हैं, ठीक, क्योंकि आप लेखपाल की वैकेंसी के लिए अप्लाई किए हुए हैं, आप लेखपाल की वैकेंसी देख रहे हैं, तो भूमि पैमाइश लेखपाल का काम रहता है, भूमि का ब्यौरा तैयार करना। तो इन सब चीज़ों के लिए उसे यहाँ से क्वेश्चन उसके एग्जाम में आपको देखने को जरूर मिलेंगे, हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे। एक वर्ग फुट बराबर कितना होता है, कितना मीटर वर्ग मीटर होता है? जीरो दशमलव जीरो नौ वर्ग मीटर होता है। एक वर्ग इंच बराबर कितने वर्ग सेंटीमीटर होता है? छः दशमलव ठीक चार पाँच सेंटीमीटर होता है। कितना होता है? छः दशमलव चार पाँच सेंटीमीटर। अगर हम जब दो दशमलव पाँच चार का वर्ग करेंगे तो आपका क्या आएगा? ठीक, यही आएगा ना, तो वर्ग सेंटीमीटर हो गया। <clears throat> ठीक, अब बात करते हैं एक कंचवासी, ठीक, एक कंचवासी बराबर बीस उनवासी होता है, ठीक, एक कंचवासी बराबर बीस उनवासी होता है। और एक कंचवासी बराबर, ठीक, तीन दशमलव चार जीरो तीन एक दो पाँच वर्ग फुट होता है। कितना होता है? तीन दशमलव चार जीरो तीन एक दो पाँच वर्ग फुट होता है, ठीक। और एक विश्वासी बराबर बीस कंचवासी, ठीक, एक कंचवासी बराबर बीस उनवासी, तो एक विश्वासी बराबर बीस कंचवासी के बराबर होता है, ठीक है। <clears throat> चाहे विश्वासी बोलो, ठीक है, विंशवासी बोलो, चाहे विश्वांसी बोलो, ठीक, वही चीज़ है। कैसे आया, ठीक है। अब देखो, अगर वर्ग फुट में वही एक विश्वासी विंशवासी अगर निकाले, एक विंशवासी बराबर कितने वर्ग फुट, तो आपका हो जाएगा अड़सठ दशमलव जीरो छः दो वर्ग फुट आपका हो जाएगा, ठीक। क्योंकि लंबाई ले लेंगे बीस फीट और चौड़ाई ले लेंगे इसका छः दशमलव आठ, ठीक, तो आपका अड़सठ दशमलव, ठीक, इतना हो जाएगा वर्ग फुट। अब एक विश्वा की बात करें, ठीक, एक विश्वा की अगर हम बात करें, एक विश्वा बराबर बीस विंशवासी होता है, ठीक। और वहीं वर्ग फुट की बात करें, एक विश्वा में कितना वर्ग फुट होता है, तो <clears throat> बीस दशमलव छः आठ जीरो छः दो वर्ग फुट होगा, बीस दशमलव छः आठ जीरो छः दो वर्ग फुट होगा। मैं इतना पूरा आंकड़ा इसलिए लिखा हूँ कि आप कहीं कंफ्यूज ना हो कि कहीं कुछ डाटा इधर उधर हो रहा है, ठीक है। एकदम पूरा <clears throat> एनालिसिस करके ये चीज़ें आंकड़े बनाए गए हैं, तो आप बिल्कुल घबराइएगा मत, ठीक है। एक विश्वा बराबर, ठीक, तेरह सौ वर्ग, तेरह सौ इकसठ वर्ग फीट होता है। कितना होता है? ठीक, तेरह सौ इकसठ वर्ग फुट होता है। एक कंच भी, कच्चा बीघा बराबर कितना होता है? ठीक, एक कच्चा बीघा बराबर कितना होता है? एक हजार आठ वर्ग गज। कितना होता है? एक हजार आठ वर्ग गज होता है, ठीक। एक वर्ग गज में नौ वर्ग फुट होता है। कितना होता है? एक वर्ग गज में नौ वर्ग फुट होता है, ठीक। तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ, ठीक, ये जो वर्ग फुट लिखा है ये गज होगा, ठीक है, गज, वर्ग गज होगा। यहाँ पे आप बना लीजिएगा, थोड़ा मिस्टेक हो गया है, ठीक। तो कितना वर्ग फुट होगा आपका यहाँ पे?
आपका होगा यहाँ पे नौ हजार पचहत्तर वर्ग फुट, ठीक। और एक कच्चा बीघा में आठ सौ तिरालीस वर्ग मीटर होता है। एक कच्चा बीघा में जीरो दशमलव दो जीरो आठ पाँच एक एकड़ होता है। कितना होता है? जीरो दशमलव दो जीरो आठ पाँच एक एकड़ होता है एक कच्चा बीघा में। और एक कच्चा बीघा में ही कितना हेक्टेयर होता है? तो जीरो दशमलव जीरो आठ चार तीन कितना होता है? हेक्टेयर होता है, ठीक है। तो आप धीरे धीरे नोट करते चलिएगा। अब बात करते हैं एक पक्के बीघे की। एक पक्का बीघा बराबर होता है आपका एक वर्ग जरीब। जरीब एक चैन होती है, ठीक, लोहे की चैन होती है कड़ी की, ठीक, जो होती है, ठीक, वही है, ठीक। पचपन वर्ग गज गुणित पचपन वर्ग गज बराबर बीस बिस्वा होता है, ठीक। एक पक्का बीघे में कितना होता है? बीस बिस्वा होता है, ठीक। पचपन वर्ग गज इधर, पचपन वर्ग गज इधर लेंगे तो एक पक्का बीघा बनेगा। और वो पक्का बीघा कितने बिस्वा का होता है, बिस्सा का होता है? तो बीस बिस्सा का वो पक्का बीघा होता है, ठीक। क्वेश्चन आएगा एक पक्के बीघे में कितने बिस्सा होता है, बिस्सा होता है, तो बीस बिस्सा होता है। एक पक्के बीघे में सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट होता है, ठीक। बीस बिस्वा गुणित तेरह सौ इकसठ करेंगे, ठीक, ये बीस बिस्वा हो गया और तेरह सौ इकसठ आपका <clears throat> ठीक पीछे के आंकड़े से है, तो सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट हो जाएगा। या पचपन गुणित पचपन गुणित तीन कर देंगे, ठीक, तब भी आपका सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस आ जाएगा, ठीक। एक पक्का बीघा बराबर आपका तीन कच्चे बीघे के बराबर होता है, ठीक। एक जो पक्का बीघा है आपका वो कितना है? तीन कच्चे बीघे के बराबर होता है। अब बात करते हैं एक एयर की, ठीक। एयर भी एक मापने का पैमाइश है, भूमि पैमाइश का एक इकाई है। तो एक एयर बराबर आपका हो जाएगा एक हज़ार वर्ग मीटर, ठीक। और एक हेक्टेयर में कितने एयर होते हैं? तो सौ एयर होते हैं। एक एयर में सौ वर्ग मीटर होता है और एक हेक्टेयर में सौ एयर होते हैं, ठीक। एक हेक्टेयर में कितने वर्ग मीटर होता है? तो दस हज़ार वर्ग मीटर होता है। एक हेक्टेयर में दो दशमलव चार एक सात एकड़ होता है और एक हेक्टेयर में दस हजार, ठीक, एक लाख सात हजार छः सौ उनतालीस वर्ग फुट होता है, ठीक। ठीक, इसके अकॉर्डिंग ये आया है, ठीक। अब बात करते हैं एक एकड़ की, ठीक है, ठीक। एक एकड़ में आपके कितने वर्ग फुट होता है। तो एक एकड़ में आपका तिरालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फुट होता है और एक एकड़ में एक दशमलव छः पक्का बीघा होता है, ठीक। और एक एकड़ में ही आपके अड़तालीस सौ चालीस वर्ग गज होता है। एक एकड़ में ही चालीस चार हजार सैंतालीस वर्ग मीटर होता है। तो ये आंकड़े आपको लिखते चलने हैं, याद करते चलने हैं, क्योंकि क्वेश्चन जो बनेगा भूमि के पैमाइश से इसके बाहर कहीं नहीं जाने वाला है दोस्तों। मुझ पर भरोसा रखिए, आप मेरे साथ जुड़िए, ठीक। अब बात करते हैं आगे की, ठीक। एक से एक मीटर बराबर, ठीक, कितना, एक मीटर बराबर आपके सौ सेंटीमीटर होता है और एक इंची में दो दशमलव चार पाँच सेंटीमीटर होता है। ये मैं पहले बात कर चुका हूँ। एक मीटर बराबर उनतालीस दशमलव तीन सात तीन सात इंच होता है। जो वहाँ पे आप भाग कर रहे थे जिससे कि एक इंच में कितना सेंटीमीटर निकाल रहे थे, तो वही जो आंकड़े हैं उसी के हिसाब से आप वहाँ पे निकाल रहे थे, ठीक है। एक हाथ में अठारह इंच होता है, ठीक। जो ये कई इकाइयाँ हैं भूमि के पैमाइश के लिए, एक हाथ, गट्ठा, हेकड़, तमाम चीज़ें, ठीक। तो एक हाथ में अठारह इंची होता है, ठीक। चूँकि एक गज में तीन फुट, ठीक है, तो तीन फुट में छत्तीस इंच, एक फुट में बारह इंची, ठीक है। तो अठारह बटे छत्तीस जब भाग करेंगे तो एक बटा दो गज आ जाएगा, ठीक। तो एक हाथ में कितना गज है आपका, एक बटा दो गज। यहाँ पे देखिए मैं निकाला हुआ हूँ, ठीक। एक गज में तीन फुट होता है, छत्तीस इंच, अठारह बटा, और एक हाथ में अठारह इंची होता है, तो अठारह बटा छत्तीस करेंगे तो एक बटा दो गज आपका आ जाएगा एक हाथ में। एक हाथ में <clears throat> जीरो दशमलव चार पाँच सात दो मीटर होता है, ठीक। क्योंकि एक मीटर में उनतालीस दशमलव सात तीन इंच होता है, तब फिर एक हाथ में अठारह इंच, अठारह में उनतालीस दशमलव तीन सात से भाग देंगे तो कितना मीटर आ जाएगा आपका, जीरो दशमलव चार पाँच सात दो मीटर हो जाएगा, ठीक है। तो आप नोट करते चलिए मेरे साथ। एक गट्ठे की बात करें तो जो आपका एक गट्ठा होता है वो निन्यानवे इंच का होता है। कितने इंच का होता है? निन्यानवे इंच का। एक गट्ठे में कितने गज होते हैं? दो दशमलव सात पाँच गज होते हैं, ठीक। निन्यानवे में छत्तीस से भाग देंगे क्योंकि एक गज में छत्तीस इंच या तीन फुट होता है, तो निन्यानवे इंच में छत्तीस से भाग देंगे तो दो दशमलव सात पाँच इंच आप सात पाँच गज आपका आ जाएगा, ठीक। एक गट्ठा में कितना मीटर होता है?
तो आपका दो दशमलव पाँच एक चार छः मीटर होता है। निन्यानवे गुणित एक बटे उनतालीस दशमलव तीन सात से आप भाग देंगे तो आपका इतना आंसर आ जाएगा, दो दशमलव पाँच चार पाँच एक चार छः मीटर। ठीक, जरीब, ठीक, जरीब मैंने बात कर ली है। ठीक है, एक चैन होती है, चैन की कड़ी होती है लंबी सी, ठीक, उसको क्या बोलते हैं, जरीब बोलते हैं। जरीब दो प्रकार की होती है। ठीक, एक जरीब या चैन बराबर बाईस गज होता है। कितने गज होते हैं? बाईस गज होते हैं। और एक गज में तीन फुट होता है। ठीक, और तीन एक गज में कितने इंच होता है? छत्तीस इंच होता है। ठीक, तो एक जरीब या चैन में कितने फुट हुए? तो बाईस में तीन से गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा? छाछठ फुट हो जाएगा। ठीक है, और एक जरीब या चैन में बीस दशमलव एक एक छः आठ मीटर होता है। कितना होता है? एक बीस दशमलव एक एक छः आठ मीटर होता है एक जरीब या चेन में। ठीक, और क्वेश्चन यहाँ से बना हुआ है एक बार कि एक जरीब या चेन में कितनी कड़ी है, तो सौ कड़ी होती है एक जरीब या चेन में। ठीक है, अब एक कड़ी की बात की जाए तो एक कड़ी बराबर सात दशमलव सात दशमलव नौ दो इंच का होता है एक कड़ी जो, ठीक, सौ कड़ी का एक जरीब या चेन होता है और एक कड़ी में जो लगा रहता है उसमें चैन में कड़ी जो होती है वो सात दशमलव नौ दो इंच की होती है। एक कड़ी बराबर जीरो दशमलव दो दो गज होता है और एक कड़ी बराबर जीरो दशमलव चार चार हाथ होता है। एक कड़ी बराबर जीरो दशमलव छः छः फीट होता है। ये इधर बगल में मैंने निकाला भी है कैसे आया है, ठीक। और एक कड़ी में जीरो दशमलव दो जीरो एक एक छः आठ मीटर होता है, ठीक। जैसे एक गज में छत्तीस इंच, एक फीट में बारह इंच और एक हाथ एक हाथ में अठारह इंच, एक मीटर में उनतालीस दशमलव सात तीन सात इंच होता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे रखेंगे आप तो आपको आंसर मिल जाएगा कि कितने फीट कितने गज, ये चीज़ मिल जाए। एक फरलांग, ठीक, अब बात करते हैं एक फरलांग बराबर कितने जरीब के बराबर होता है। तो एक फरलांग दस जरीब या दस चेन के बराबर होता है। एक जरीब में बाईस गज होता है तो दस गुणित बाईस बराबर, ठीक, दो सौ बीस गज। एक फरलांग में कितना हो जाएगा? दो सौ बीस गज आपका आ जाएगा, ठीक। एक मील बराबर आठ फरलांग, ठीक, और एक फरलांग में दो सौ बीस गज, ठीक, तो एक मील में कितने गज हो जाएगा? सत्रह सौ साठ गज हो जाएगा, ठीक। आठ गुणित दो सौ बीस बराबर सत्रह सौ साठ गज हो जाएगा, ठीक है।
और एक मील में कितने सेंटीमीटर, तो आपके जो हो जाएंगे एक मील में कितने सेंटीमीटर, एक लाख साठ हजार नौ सौ कितना चौंतीस दशमलव चार सेंटीमीटर आपका हो जाएगा एक मील में। और वहीं एक मील में कितने मीटर की बात की जाए तो आपका सोलह सौ नौ दशमलव तीन चार चार मीटर आपका आ जाएगा, ठीक, क्योंकि एक गज में इक्यानवे दशमलव चार चार सेंटीमीटर होता है। <clears throat> एक मील में कितने किलोमीटर होते हैं, तो एक मील में आपके एक दशमलव छः जीरो नौ किलोमीटर होते हैं। एक खगोलीय दूरी में, ठीक है, <clears throat> कि, कितनी होती है एक खगोलीय दूरी, एक दशमलव चार नौ गुणित दस के पावर ग्यारह मीटर होती है, ठीक है, गुणित दस के पावर ग्यारह मीटर होती है। एक सिकंदरी गज तीस इंच के बराबर होता है, ठीक, जो सिकंदरी गज है वो कितने के बराबर होता है, तीस इंच के बराबर होता है। एक प्रकाश वर्ष में, ठीक है, कितने मीटर होते हैं, नौ दशमलव चार छः गुणित दस के पावर पंद्रह मीटर होते हैं, ठीक। एक पारसेक बराबर कितना होता है, तो एक पारसेक बराबर तीन दशमलव जीरो आठ गुणित दस के पावर सोलह मीटर होता है, या फिर तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष होता है, ठीक है। एक फार्म फर्मी मीटर बराबर जीरो दशमलव सॉरी एक फर्मी मीटर बराबर दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है, ठीक। एक एंगस्ट्रॉन्ग बराबर दस के पावर, ठीक, टेन के पावर माइनस टेन मीटर होता है, ठीक। एक माइक्रोन बराबर टेन के पावर माइनस सिक्स मीटर होता है, ठीक। ये आंकड़े आपको लिखने हैं, याद करने हैं, ठीक। आपको बहुत ज़्यादा जानने के अंदर की ज़रूरत नहीं है, कहाँ से आए कैसे आए, जो लिखा गया है बहुत सही सटीक लिखा गया है। एक पाउंड बराबर आपका जीरो दशमलव फोर फाइव थ्री सिक्स के जी होता है, ठीक, या एक पाउंड बराबर four five three point six gram होता है, ठीक। एक के जी में दो सौ पाँच दशमलव तीन पाउंड होता है। और एक कैरेट में जो कैरेट आता है, एक कैरेट में दो सौ तीन दशमलव पाँच एम जी मतलब मिलीग्राम होता है। एक बैरल में कितना लीटर आता है, तो एक बैरल में एक सौ उनसठ लीटर आता है। यहाँ से क्वेश्चन बना हुआ है, ठीक, और काफ़ी मुद्दे इस पे बने हुए हैं, तो ये आपको ध्यान देना है, ठीक। एक गैलन, जो गैलन होता है, एक गैलन में कितना लीटर आता है, तीन दशमलव सात आठ पाँच लीटर एक गैलन में आपके आता है, ठीक है। तो दोस्तों ये रहे आपके क्या बोलते हैं <clears throat> भूमि के पैमाइश से जुड़े हुए आंकड़े नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूंगा न्यूट्रिशन पे, ठीक, पोषण पे। पोषण क्या है, कौन से कैसे पोषण, अपचयी नियंत्रक कौन है, ऊर्जा उत्पादक कौन है, भूमि नियंत्रक, वृद्धि नियंत्रक, अनुवांशिकी नियंत्रण, ठीक, तमाम चीज़ों पर मैं अगले वीडियो में बात करूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जो दोस्त नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबा लें और अपने ज़रूरतमंद दोस्तों तक शेयर करिए, क्योंकि मैं यहाँ पे लेखपाल के सीरीज को लेकर आगे बढ़ रहा हूँ। ठीक है, धन्यवाद।